Bihar Public Service Commission mains history optional का कॉपी हम लोग देखेंगे डिटेल्स में क्वेश्चंस के साथ। यह Original Copy है एक कैंडिडेट्स का, जिनके टोटल मार्क्स 300 में 201 मार्क्स आए हुए हैं। काफ़ी अच्छा आंसर माना जाएगा कि इन्होंने लिखा था कि इन्हें 201 मार्क्स ऑप्शनल्स में दिए गए हैं। लेकिन उससे पहले हम लोग डिटेल्स में जानने की कोशिश करेंगे कि BPSC में जो Mains के दिन एग्जामिनेशन देने कैंडिडेट जाते हैं, उनको बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं कि आंसर कैसे लिखना है और आंसर बुक जो है हमारा वो कैसा दिखता है। तो ये आंसर बुक का पहला पेज है जहां पर कि इंस्ट्रक्शंस दिए रहते हैं कैंडिडेट्स को कि उन्हें क्या-क्या करना है, क्या-क्या नहीं करना है। इसी में सारा चीज़ सबसे पहले क्लियर करते हैं, उसके बाद आंसर देखेंगे कि किस तरह से आंसर लिखा गया है हिस्ट्री ऑप्शनल में कि 201 मार्क्स मिले हैं। सबसे पहले यहाँ पर एग्जामिनेशन का नाम लिखना होता है, 63rd मुख्य परीक्षा इन्होंने लिखा, इतिहास सब्जेक्ट और डेट, किस डेट को हुआ था, 17/1 को ये एग्जाम हुआ था। सबसे पहले हमें यह भी देखना है कि यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर होते हैं, कई कैंडिडेट्स इसको लास्ट में करते हैं और बहुत हड़बड़ी के साथ इसे बहुत अच्छे से फिल करना होता है। देखिए, क्योंकि यहीं पर जो मार्क्स आपको दिए जाते हैं, जो आप मार्क्स ऑब्टेन करते हैं, लिखा जाता है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पे सीरियल नंबर 1 से लेकर 20 तक टोटल लिखे रहेंगे और जितने हमारे क्वेश्चंस हैं उनका हम लोग जो क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं, जैसे कि इन्होंने क्वेश्चन नंबर 1 अटेम्प्ट किए हैं और इन्होंने इसका आंसर पेज 1 से लेकर 7 पर लिखे हैं और इनको इस क्वेश्चंस के आंसर के लिए 34 मार्क्स मिला है। तो इस तरह से कुछ रहता है। क्वेश्चन नंबर 4 इन्होंने फिर अटेम्प्ट किया है 8 से पेज नंबर 13 तक। फिर क्वेश्चन नंबर 5 को इन्होंने अटेम्प्ट किया है पेज नंबर 14 से लेकर 19 तक। क्वेश्चन नंबर 7 को इन्होंने अटेम्प्ट किया है जहां पर कि ये पेज 20 से लेकर 25 तक इन्होंने लिया है और सबसे ज़्यादा जो मार्क्स है इनको क्वेश्चन नंबर 7 में ही मिले हुए हैं, 35 मार्क्स, मैक्सिमम मार्क्स माना जाएगा, काफ़ी अच्छा है। फिर इन्होंने क्वेश्चन नंबर 9 को अटेम्प्ट किया है पेज 26 से लेकर 34 तक, ये एक्चुअली 32 है, इन्होंने गलत से 32 लिख दिया है, 32 होगा। और क्वेश्चन नंबर 10 जो है ये 32 से लेकर 36 तक, एक्चुअली ये थर्टी, अ, 26 से 31 होना चाहिए और फिर ये 32 से 36 जो है वो लास्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं जिनमें कि इनको 32 मार्क्स मिले हुए हैं। तो इस तरह से आपको वहां पे फिल करना होगा, ये मार्क्स वाला नहीं, यहाँ पे मार्क्स वाले कॉलम में लिखा गया है ना कि परीक्षक भरेंगे और जो परीक्षार्थी हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, उनको ये कॉलम फिल करना होता है कि क्वेश्चन नंबर 1 का, 2 का, 3 का उन्होंने किस पेज पर आंसर लिखा है। अब हम देखते हैं कुछ इंस्ट्रक्शंस, इन्हें सावधानी से पढ़ें और इनका पालन अनुपालन करें, अन्यथा दंड के भागी होंगे। तो देखते हैं कि हमें क्या-क्या करना होता है। सबसे पहले आंसर बुक जो होता है हमारा, यानी कि utar pustika, यह 36 पेजों का होता है और इस पे क्रम नंबर 1 2 3 4 5 लिखा रहता है। अभी जस्ट उसका कॉपी भी देखेंगे।
फिर क्या करना है कि प्रवेश पत्र से मिलान कर केवल इस आवरण पृष्ठ पर विहित स्थान पर अपना नाम, अनुक्रमांक, अंतर्राष्ट्रीय अंक तथा अक्षरों में लिखें। परीक्षा और विषय का नाम भी नियत स्थानों पर लिखें, जैसे कि परीक्षा का नाम सिक्सटी थर्ड और सब्जेक्ट, और केवल और केवल नाम और अनुक्रमांक ही लिखना है, इसके अलावा कुछ भी नहीं लिखना है। और अनुक्रमांक इस फैशन में लिखना है, इसके लिए एक अलग सा, एक अलग से बॉक्स रहता है, उसी में हमें लिखना होता है। फोर में यह कह रहा कि utar pustika के अंदर किसी पृष्ठ पर प्रशांस, प्र, प्रश्नोत्तर के अलावा अपना नाम, अनुक्रमांक, अन्य कोई धार्मिक शब्द या पहचान चिन्ह नहीं लिखें, अन्यथा utar pustika रद्द कर दी जाएगी। तो कहीं पर भी अपना नाम या इस तरह की चीजें नहीं लिखना है। फाइव में यह कह रहा कि utar pustika के पन्नों के दोनों तरफ लिखें। utar pustika के शेष बचे सभी सादे पृष्ठों या इवन जो कोई अंश भी रह गया है, आधा पेज रह गया है, वो पूरी तरह से क्रॉस कर दें। कई कैंडिडेट्स केवल ऐसे लाइन खींच देते हैं, नहीं, यहाँ पे साफ कहा गया है कि क्रॉस कर दें, ऐसे क्रॉस करना है, इवन साइन भी बनाकर दिखाया गया है कि क्रॉस करना है ऐसे, तो ऐसे क्रॉस कर देना है जिस पेज का यूज आप नहीं कर रहे हैं। तो नेक्स्ट सिक्स में यह कह रहा कि अतिरिक्त utar pustika नहीं दी जाएगी, अर्थात कि आप यदि अलग एक्स्ट्रा सीट मांगते हैं तो ये क्लास टेंथ क्लास ट्वेल्थ की तरह नहीं है कि आपको अलग से दे दी जाएंगी, केवल थर्टी सिक्स पेज ही है और उसी पे आपको आंसर अपने लिखने हैं। दाहिने और विहित घेरा में उत्तरित प्रश्न की क्रम संख्या के सामने उसकी पृष्ठ संख्या लिखें। दाहिने और विहित घेरा में उत्तरित प्रश्न की क्रम संख्या के सामने उसकी पृष्ठ संख्या लिखें। तो ये भी करना है अपने को कि किस यहाँ पर कि प्रश्न संख्या के सामने दाहिने तरफ हमें, जैसे क्वेश्चन नंबर टेन का कि हमने किस पेज पर लिखा, तो बत्तीस से छत्तीस पर लिखा है, तो यही कह रहा सेवन में। आठवां में यह कह रहा कि उपस्थिति पत्र पर प्रत्येक परीक्षा के लिए वही हस्ताक्षर करें जो उपस्थिति पत्र पर आपने पूर्व में किया है, अन्यथा utar pustika रद्द कर दी जाएगी। नाइन्थ में कह रहा कि प्रश्नों के उत्तर एक ही स्याही से लिखें, यदि स्याही बदलनी ही पड़े तो इस आशय का जो इन्विजिलेटर है से आवरण पृष्ठ पर नियत स्थान पर अभिप्रमाणन अवश्य करवाएं, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे कि इन्विजिलेटर का ये रहता है, साइन रहता है, ये कॉलम रहता है कि वो यहाँ पर वो साइन कर दे कि आपने चेंज किए हैं स्याही को। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स इस बात को लेकर रहते हैं कि वो ब्लैक और ब्लू करेंगे, तो बिल्कुल ब्लैक और ब्लू नहीं करना है, इवन पेंसिल भी नहीं यूज करना है, केवल और केवल एक ही कलर का, या तो ब्लैक या तो ब्लू पेन को ही यूज करना है, अन्यथा किसी दो पेनों का यूज नहीं करना है, पेंसिल का यूज नहीं करना है। कोई भी आप मैप या ड्राइंग कर रहे हैं तो केवल और केवल उसी पेन से करें जिससे आप लिख रहे हैं। दस में कहा गया है कि यदि आप किसी प्रश्नोत्तर को रद्द करना चाहें तो आर पार क्रॉस काट दें और उस पर रद्द लिख दें, इस तरह से, और रद्द लिख देना है अपने को, कैंसिल।
तो ये दोनों चीज़ें समझने वाली चीज़ है कि आपको कितने पेन यूज करने, केवल एक पेन यूज करना है, अब इस पर कोई बात नहीं होगी। इलेवन जो कह रहा कि एक प्रश्न का उत्तर पूरा लिखने के बाद ही दूसरे प्रश्नोत्तर लिखें। अब ये नहीं है कि दो पेज पर प्रश्न संख्या एक को लिखें और तीसरे पेज से प्रश्न संख्या दो को लिखें, ऐसा नहीं करना है। कंप्यूटर उपस्थिति सूची में अपने नाम के समक्ष utar pustika की संख्या अवश्य लिखें और हस्ताक्षर करें, अन्यथा utar pustika रद्द कर दी जाएगी। utar pustika का क्रमांक ये है, देखिए जैसे यहाँ पे utar pustika का क्रमांक two one five one zero double two one, ये utar pustika क्रमांक है और इसको वहाँ पे आपको मेंशन करना होगा जो अटेंडेंस सीट होगा। फिर कह रहा कि तेरह में पुस्तक, कुंजी, नोट्स आदि परीक्षा कक्ष से कक्ष से बाहर निर्धारित स्थान पर ही रखें, यानी कि कक्ष में तो नहीं ले जाना है। नेक्स्ट कह रहा है कि परीक्षा कक्ष में यदि कोई उत्तर पुस्तक सामग्री, मतलब इस तरह से चीजें पाई जाती हैं तो आपको फिर दंड दिया जाएगा। और फिफ्टीन में ये कह रहा कि utar pustika सौंप कर ले लिए जाने के बाद ही परीक्षा कक्ष से, कक्ष से बाहर निकले। परीक्षा कक्ष में मोबाइल वर्जित है, केंद्राधीक्षक के निर्देशों का पालन करना अनिवार्य है। तो ये इंस्ट्रक्शंस रहे सोलह पॉइंट में, सत्रह पॉइंट में कि क्या करना है क्या नहीं करना है। तो बहुत सारी चीज़ें इससे क्लियर हो गई होंगी। अब हम लोग सिक्सटी थर्ड जो BPSC हिस्ट्री की ऑप्शनल्स थी उसका क्वेश्चंस पेपर देखते हैं, उसके बाद हम लोग आंसर पर इसके आएंगे कि किस तरह से आंसर लिखा गया है। तो यह सिक्सटी थर्ड ऑप्शनल्स है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पूछा गया था। सबसे पहले इसको क्लियर करते हैं कि इसका इंस्ट्रक्शंस क्या है। हिस्ट्री जो है दो सेक्शन में बटा रहता है क्वेश्चन पेपर, सेक्शन वन और सेक्शन टू। सेक्शन वन से भी थ्री क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं और सेक्शन टू से भी थ्री क्वेश्चन अटेम्प्ट कर, करने हैं। टोटल छह क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। लेकिन हर एक जो सेक्शन है वो दो पार्ट में बटा होता है, पार्ट ए और पार्ट बी। पार्ट ए से कम से कम एक क्वेश्चन और पार्ट बी से कम से कम एक क्वेश्चन करते हुए हमें टोटल तीन क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं सेक्शन वन से, और सेम सेक्शन टू में भी ये पार्ट ए और पार्ट बी में बटा होगा। तो यहां से भी कम से कम एक क्वेश्चन और पार्ट बी से भी कम से कम एक क्वेश्चन करते हुए हमें टोटल तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। ये इसका इंस्ट्रक्शंस है हिस्ट्री का। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन देख लेते हैं कि पूछा गया है कि examine the main feature of the city planning of the Indus civilization, how far are this features found in modern city planning. Sindhu सभ्यता के नगर नियोजन के मुख्य लक्षणों का परीक्षण कीजिए। सिंधु सभ्यता के नगर नियोजन के मुख्य लक्षणों का परीक्षण कीजिए। आधुनिक नगर नियोजन में ये लक्षण कहां तक पाए जाते हैं, ये पूछा गया था। Question number two, evaluate the importance of the main sources of the Mauryan age. Maurya युग के मुख्य स्रोतों के महत्व का मूल्यांकन कीजिए। Question number three, Hiuen Tsang has said Harshvardhan was impartial in justice and regular in doing his duties. He even forget to make meals or sleep for doing public welfare activities. Comment. Hiuen Tsang ने कहा है कि हर्षवर्धन न्याय में निष्पक्ष और अपने कर्तव्य पालन में नियमित था। प्रजा कल्याण कार्यों को करने में वह भोजन और नींद लेना भी भूल जाता था। विवेचना कीजिए। ये ह्वेनसांग का स्टेटमेंट है जो कि हर्षवर्धन के बारे में है। Now we see part B. Part B में क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा गया कि point out the main characteristics of the administration of the Chola rulers. Chola शासकों के प्रशासन के मुख्य लक्षणों को दर्शाइए, ये क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन नंबर 4 में। Question number 5, review the economic and military reforms of Alauddin Khilji and describe its impact on state and the people. Alauddin Khilji के आर्थिक और लश्करी सुविधाओं की समीक्षा कीजिए। लश्करी का मतलब यहाँ पे मिलिट्री रिफॉर्म है और राज्य तथा प्रजा पर उसके प्रभाव का वर्णन कीजिए। Question number 6, examine the causes of the rise of Bhakti movement and explain its impact on the society. भक्ति आंदोलन के उदय के कारणों का परीक्षण कीजिए और समाज पर उसके प्रभाव समझाइए। तो ये अपने सेक्शन 1 के क्वेश्चन 6 हुए, जहां से कि हमें कुल 3 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। एटलीस्ट पार्ट ए और पार्ट बी से कम से कम एक एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हुए। आप पार्ट ए से 2 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं या पार्ट बी से 2 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पार्ट ए से भी फिर आपको एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होगा यदि आपने पार्ट बी से 2 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं तो। इसी तरह से सेक्शन 2 की भी ये स्टोरी है, ये भी पार्ट ए और पार्ट बी में बटा हुआ है। Question number 7, discuss the social and religious ideas of the reforms of the nineteen century and trace its limitation. 19वीं शताब्दी के सुधारकों के धार्मिक और सामाजिक विचारों की चर्चा कीजिए और उनकी मर्यादाएं दर्शाइए। दैट मीन्स लिमिटेशंस क्या थी, ये पूछा गया है। Question number 8, doctor S N Sen has said about the event of 1857, it begins as a religious movement and ended as a war of independence. Discuss. Doctor S N Sen ने 1857 की जो घटना हुई थी, जो रिवोल्यूशन हुई थी हमारी, उसके बारे में ये कहते हैं कि उसका प्रारंभ एक धार्मिक आंदोलन के स्वरूप में हुआ और उसका अंत स्वतंत्रता संग्राम के रूप में हुआ। विवेचना कीजिए। Question number 9, examine the activities of civil disobedient movement and quit India movement is mass mobilisation. सविनय अवज्ञा आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन की प्रवृत्तियों का जन आंदोलन के रूप में परीक्षण कीजिए। Now part B, part B question number 10 जो है इसमें पूछा गया है, अब ये वर्ल्ड हिस्ट्री से रिलेटेड होंगे। Compare the causes and the consequences of the French Revolution of 1789 and the Russian Revolution of 1917. 1789 की फ्रांस क्रांति और 1917 की रूस की क्रांति के कारणों और परिणामों की तुलना कीजिए। Question number 11, examine the role of Ho Chi Minh in the national movement of Indo China. Hindi, Hind, Hindi चीन के राष्ट्रीय आंदोलन, दैट मीन्स हिंद चीन के राष्ट्रीय आंदोलन में हो ची मिन्ह की भूमिका का परीक्षण कीजिए। Question number 12, evaluate the New Deal programme of Franklin D Roosevelt. Franklin D Roosevelt के न्यू डील कार्यक्रम का मूल्यांकन कीजिए। तो ये टोटल 12 क्वेश्चन हुए, सेक्शन 1 और सेक्शन 2 में डिवाइड थे। इसमें से हमें 6 क्वेश्चन टोटल अटेम्प्ट करने थे। ऑलरेडी हम लोगों ने इंस्ट्रक्शंस देख लिए हैं। अब हम लोग डायरेक्ट आते हैं आंसर शीट पर कि इन्होंने किस तरह से आंसर लिखे हैं कि इनको 201 मार्क्स मिले हैं। देखिए सबसे पहले ये कॉपी का पेज है जो आंसर बुक है अपना, यहाँ पर ऊपर में पेज नंबर लिखा रहता है, ये जो स्थान है हर एक जगह पेज दिख रहा है, यहाँ पे BPSC लिखा रहेगा, दोनों तरफ मार्जिन रहता है और केवल और केवल इसी पार्ट में हमें मार्जिन के अंदर ही लिखना है। तो इन्होंने खंड वन और भाग अ स्टार्ट किया है, यानी कि सेक्शन वन और part A. Question number one को इन्होंने अटेम्प्ट किया है, क्वेश्चन नंबर यहाँ इन्होंने लिख दिया है और फिर आंसर यहाँ से स्टार्ट हो गए हैं। देखते हैं क्या आंसर लिखे हैं। जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट था सिंधु सभ्यता का नगरीय सभ्यता के बारे में हमें लिखना था, तो देखते हैं कि क्या लिखे हैं और इनको कितना मार्क्स मिल रहा है। ये सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि सिंधु सभ्यता कांस्य युगनी नगरीय सभ्यता थी जिसका विकास भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमोत्तर भाग में हुआ। तत्कालीन विश्व की चार सभ्यताओं, मिस्र जो नील नदी पर हुई, मेसोपोटामिया दजला फरात नदी के किनारे हुई, चीन वैन हुआंग हो रिवर है ये हुआंग हो, तथा सिंधु सभ्यता सिंधु नदी पर। ये जो चारों सभ्यताएं थी ये नगरीकरण यह सभ्यता थी और खासकर जो सिंधु सभ्यता है, यहाँ पर लिखा गया है कि सिंधु सभ्यता से ही प्राप्त होते हैं इसके साक्ष्य जो हैं। और यहाँ पर इन्होंने एक डेटा भी लिख दिया है कि कितने वर्ग स्क्वायर किलोमीटर में इसका एरिया था, दैट मीन्स विस्तार कितने में था इसका। तो इन्होंने लिख दिया है बारह lakh ninety nine thousand six hundred. तो ये डेटा यदि याद हो तो आप लिख सकते हैं, नहीं तो अकॉर्डिंग टू किस, चूंकि ये ऑप्शनल है तो यहाँ पे इनको लिखना चाहिए था कि किसके द्वारा, कौन से हिस्ट्रियन ने ये चीज़ें बताई हैं, ये भी यहाँ पर मेंशन कर देते तो और ज़्यादा बेहतर होता, ज़्यादा मुझे लग रहा। फिर इन्होंने क्या किया है कि इंडिया का मैप बनाया है और इंडिया के मैप बनाने के क्रम में सबसे पहले इन्होंने लोकेशन दिखाया। ये अपना इंडिया का इन्होंने कुछ मैप इस तरह से बनाया है, ये जो पोर्शन है ये वाला, यहाँ पे ये पाकिस्तान वाला है। तो यहाँ पर यदि इस मैप में ये आलमगीरपुर यदि इन्होंने लिखा है तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश आज के लिख देते तो और बेहतर दिखता। जैसे यहाँ पे हरियाणा दिखाते, ये राखीगढ़ी दिखा देते हरियाणा में। फिर इन्होंने सुत का गेंडौर जो दिखाया है बलूचिस्तान पाकिस्तान लिख देते और बेहतर होता। काफ़ी अच्छा इन्होंने मैपिंग करके दिखाया, तो ये चीज़ एक अच्छी चीज़ है, इन्होंने विस्तार दिखा दिया। फिर सिंधु सभ्यता के नगर नियोजन के प्रमुख लक्षण, चूंकि मेनली हमें नगर नियोजन पर ही करना है। देखिए यहाँ पे साफ दिख रहा page number, page number two पे अब हम लोग हैं। इस तरह से टोटल 36 पेज लिखे रहेंगे। यहाँ पर कुछ नहीं लिखना है मार्जिन में और दोनों मार्जिन के बीच ही में लिखना होता है। सिंधु सभ्यता के नगर नियोजन के प्रमुख लक्षण इन्होंने डायग्राम के थ्रू बना दिया। नदियों के किनारे बसे नगर, नगर विन्यास, सड़कें, भवन, जल निकासी व्यवस्था, अन्नागार एवं कुआं। अब एक एक करके इन्होंने डिफाइन किया है कि नदियों के किनारे बसे नगर, नदियों के बसे किनारे नगर में ये लिख रहे हैं कि सिंधु सभ्यता के अधिकांश नगर नदियों के किनारे बसे हुए थे, जिनके माध्यम से यातायात, व्यापार तथा सिंचाई कार्य होता था। उदाहरण स्वरूप इन्होंने फिर दे दिया मोहनजोदड़ो सिंधु, सिंधु नदी के मुहाने पर थी, चुनहुदाड़ो जो थी वो सिंधु, हड़प्पा, रावी, लोथल, भोगवा। फिर नगर विन्यास सेकेंड, इस सभ्यता के नगर सामान्यतः दो भागों में बटे रहते थे।
गढ़ी तथा निचला बस्ती, यानी कि जो अपर लेवल था और जो लोअर लेवल था, गढ़ी पूर्वी भाग में तथा ऊंचाई पर स्थित रहता था, जबकि निचली जो निचला बस्ती था वो पश्चिमी भाग में स्थित था। ये उसके करेक्टरिस्टिक्स को दिखा रहे हैं दिखा रहे हैं। धौलावीरा से नगर के तीन भागों में बटे होने का साक्ष्य मिलता है, ये अपवाद है। फिर सड़कें, सड़कों में ये कह रहे हैं कि सिंधु सभ्यता की सड़कें समानांतर तथा एक दूसरे को समकोण पर काटती थी, जिससे नगर आयताकार खंडों में विभाजित होता था। और फिर इन्होंने एक डायग्राम से इस तरह से कुछ बना दिया, जैसे यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि ये मुख्य सड़क है इस तरह से, फिर यहाँ पर एक सिटी का प्लानिंग होगा, मतलब कि कुछ इलाके होंगे, फिर बी इलाका है, फिर सी है, फिर डी है, और ये समानांतर तौर पर एक दूसरे को समकोण पर ये काट रही हैं सड़कें। तो इस तरह से ये डायग्राम बनाकर इन्होंने इसको रिप्रेजेंट किया है। सड़कें तीन प्रकार की थी, मुख्य सड़क जो कि 10 मीटर चौड़ी थी, सहायक सड़क तथा गली। फिर चौथे पॉइंट में ये भवन कह रहे हैं कि भवन सामान्यतः दो मंजिले होते थे, बीच के आंगन तथा उसके चारों तरफ कमरे होते थे। घर में स्नानागार तथा पश्चिमी सीटदार शौचालय भी थे। घरों के दरवाजे पश्चिमी सीट चौले टॉयलेट, ये शौचालय का मतलब है अभी जो वेस्टर्न जो हम लोग यूज करते हैं उसी के बारे में ये कह रहे हैं कि दरवाजे तथा खिड़कियां गलियों में खुलते थे, जिसे जिससे धूल कण में प्रवेश न कर सके। भवन सामान्यतः पक्की ईंटों के बने थे, जिनके लंबाई, चौड़ाई तथा मोटाई का अनुपात four is to two is to one था। जल निकासी व्यवस्था, प्रत्येक घर से नालियां निकलती थी जो मुख्य नली में मिल जाती थी, नलियां ढकी रहती थी। ए एल वासम के अनुसार इस प्रकार का प्रबंधन तत्कालीन अन्य सभ्यताओं में विकसित नहीं था। अर्थात कि यह एक विशेष कैरेक्टरिस्टिक्स दिखाई जा रही हैं नलियों की, ये ढकी होती थी और मुख्य नली से वो मिली हुई रहती थी। फिर है अन्नागार। सिंधु सभ्यता के प्रत्येक नगर से अन्नागार प्राप्त हुए, यानी कि अन्न को रखने वाले जो जगह हैं जो कृषि अधिशेष का संकेत करते हैं। इसका प्रयोग आपातकाल में होता होगा। मोहनजोदड़ो से विशाल अन्नागार जो कि 55 क्रॉस 37 मीटर तथा हड़प्पा नगर से 6-6 की कतार में 12 अन्नागार का साक्ष्य मिला है। फिर है कुआं। मोहनजोदड़ो के प्रत्येक मकान से कुआं का साक्ष्य मिला है। दैट मीन्स वो पानी का इस्तेमाल पीने और खाने के लिए वो कुओं से करते थे। आधुनिक नगर नियोजन से समानता, चूंकि आधुनिक नगर से वो पूछा गया है तो फिर ये कह रहे हैं कि सिंधु सभ्यता के नगर नियोजन के आधार पर आज जो फोर लेन है, फोर लेन राजकीय पथ का निर्माण किया जाता है जो समकोण पर एक दूसरे को काटते हैं। इससे सड़क दुर्घटना कम होने की संभावना रहती है क्योंकि सामने से आने वाले वाहनों पर ध्यान दिया जा सकता है। तो ये आंसर था। और फाइनली इसमें कह रहे हैं कि भवनों के निर्माण में भी हड़प्पा नगर नियोजन का प्रयोग आधुनिक नगरों में होता है। खिड़कियां, दरवाजे, वेंटिलेटर आदि को मुख्य सड़क से अलग रखा जाता है ताकि प्रदूषित हवा घरों में प्रवेश न कर सके। नदियों के किनारे आज भी विश्व के अधिकांश नगर बसाए गए हैं, जिससे जल की आपूर्ति, आवागमन के साधन तथा व्यापार करना आसान होता है। जैसे हम लोग जानते हैं London Thames river, Delhi Yamuna जो रिवर है, और हम लोग ये भी जानते हैं इवन जो आगरा है वो आगरा कैपिटल के तौर पे सक्सेस हो गया क्योंकि यमुना नदी उसके साइड से बहती थी, लेकिन जो फतेहपुर सीकरी थी वो सक्सेस नहीं हो पाई केवल और केवल पानी के चलते।
तो इन्होंने यहाँ पे इसका एग्जाम्पल भी दे दिया है। इवन टेम्स नदी पर लंदन जो है, सिन नदी पर पेरिस जो है, अपने इंडिया के भी दिए जा सकते हैं। आधुनिक नगर नियोजन में ड्रेनेज सिस्टम सिंधु सभ्यता की प्रेरणा से आधारित है। इसके अतिरिक्त कोल्ड स्टोरेज, बोरिंग, शौचालय, वाटर टैंक आदि की अवधारणा में भी सिंधु सभ्यता के आधार पर प्रेरित है। निष्कर्षतः कहा जा सकता है, फिर इन्होंने निष्कर्ष लिखा है कि सभ्यता प्राचीन विश्व की समस्त सभ्यताओं में अपनी नगर नियोजन के लिए विशिष्ट थी, जिससे प्रति प्रेरित, जिससे यहाँ पर लिखा गया है कि प्रेरित होकर, सॉरी, आज स्मार्ट सिटीज़ तथा स्मार्ट विलेजेस को आगे बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। तो ये इन्होंने इस क्वेश्चंस का आंसर लिखा और इस आंसर के लिए इन्हें 34 मार्क्स दिए गए। नेक्स्ट ऑलरेडी हम लोग क्वेश्चन देख लिए हैं। क्वेश्चन नंबर फोर इन्होंने फिर अटेम्प्ट किया है। अब सेक्शन ए ए का, सेक्शन वन का पार्ट ए से वो केवल एक ही क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं। अब ये पार्ट बी से दो क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होगा इनको। तो इन्होंने सबसे पहले पार्ट बी का क्वेश्चन नंबर फोर अटेम्प्ट किया है, जिसमें पूछा गया है कि चोल शासकों के प्रशासन के मुख्य लक्षणों को दर्शाइए। तो ये स्टार्ट करते हैं कि चोल प्रशासन में केंद्रीकृत शासन के साथ साथ स्थानीय स्व शासन की स्वायत्तता उसका विशिष्ट लक्षण है। परा प्रांतक प्रथम के उत्तर, उत्तर मेरू अभिलेख से चोलकालीन प्रशासन का साक्ष्य मिलता है। चोल प्रशासन को निम्न रूप में देखा जा सकता है। केंद्रीय प्रशासन नंबर वन में यह कह रहे हैं कि राजा केंद्रीय प्रशासन का केंद्र बिंदु होता था, उसके सहायता के लिए प्रशासनिक अधिकारियों का एक तंत्र होता था। इन्हें दो भागों में बांटा गया है, पेरुनदनम जो उच्च अधिकारी का वर्ग है तथा सेरुदनम जो कन्या अधिकारी का वर्ग है। दूसरा राज राजस्व प्रशासन, भू राजस्व राज की आय का मुख्य स्रोत था। व्यवस्था पर भी आ, कर आरोपित किया जाता था। यह है कर चोरी पर कठोर दंड का प्रावधान था। भू राजस्व कर समानता वन बाई थ्री होती थी। सैन्य प्रशासन, चोलों के पास अश्वगज तथा पैदल सेना थी। साथ ही उन्होंने एक शक्तिशाली नौसेना का भी गठन किया था। हम लोगों ने, हमें पता है कि ये इंडोनेशिया से लेकर श्रीलंका पर अपने विजय पताकाएं फहराई थी, तो ये नौसेना के ही बल पर। फोर में ये कह रहे हैं कि राज का वर्गीकरण, चोल साम्राज्य को निम्न वर्गों में बांटकर उनका प्रशासन संचालित किया जाता था। जैसे फिर ये डायग्राम के थ्रू कह रहे हैं, साम्राज्य सबसे ऊपर साम्राज्य है, फिर वल वलनाडु है जिसको प्रांत कहते हैं, फिर नाडु है, नाडु का मतलब जिला है, फिर कुर्रम है यानी कि ग्राम समूह। तो इस तरह से, और फाइनली जो सबसे छोटा है वो ग्राम है। स्थानीय प्रशासन, स्थानीय प्रशासन दो भागों में बटा था, ग्रामीण तथा नगरीय। ग्राम सबसे छोटी प्रशासनिक इकाई थी। ग्राम प्रशासन के लिए तीन प्रकार की समितियां होती थी, उर, सभा या महासभा और नगरम। ये तीन जो समितियां थी। उर सामान्यतः लोगों की सभा थी, सभा या महासभा ब्राह्मणों की तथा नगरम नगर प्रशासन के लिए थी। तो इस तरह से महासभा की सदस्य सदस्यता के लिए योग्यता कि महासभा की सदस्य सदस्यता किसको मिलेगी, तो इसके लिए वन एंड हाफ एकड़ भूमि का मालिक हो, अपना मकान हो और वेदों का ज्ञाता हो।
ओके, वेदों का ज्ञाता हो, तो ये तीन उसकी क्वालिफिकेशन थी। निर्हरता, पाप कार्य में लिप्त हो, कर का भुगतान न किया हो, यह निर्हरता के बारे में कहा गया है। और पूर्व में महासभा का सदस्य हो। कार्यकाल तीन वर्ष, कार्य भू राजस्व का निर्धारण कर उसकी वसूली करना, भूमि विवाद तथा अन्य विवादों का निपटारा, भू राजस्व को खर्च के बाद शेष बची राशि केंद्रीय कोष में जमा कराना, इन्हें भू राजस्व नहीं चुकाने वाले की भूमि नीलाम करने का भी अधिकार था। मंदिर, तालाब आदि का प्रबंधन करना, इस तरह से चीज़ें थी इसमें। फिर निर्वाचन प्रक्रिया, महासभा के सदस्यों का निर्वाचन लट्ठी पद्धति से होता था, लॉटरी पद्धति से है, ये लॉटरी है, लॉटरी पद्धति से होता था, जैसे आज लॉटरी लगाते हैं। स्थानीय प्रशासन की सीमाएं केवल पुरुषों को ही सभा यानी कि जो महासभा था उसमें का सदस्य बनाने का अधिकार था। इसमें कहा गया है कि सद-, सदस्यता के लिए सदस्यता के लिए निर्धारित योग्यता में वेदों का जानकार होना आवश्यक था, जो निरक्षर लोग, लोगों को इससे वंचित करता था। ओके, तो ये है सदस्यता के लिए भूमि का स्वामी होना भी भूमिहीन लोगों को इससे वंचित करता था। सकारात्मक पक्ष, प्राचीन काल में स्थानीय स्वायत्तता का उदाहरण अद्वितीय था। उन्हें स्थानीय संसाधन एवं सम-, समस्याओं के प्रबंधन में आसानी हुई। निष्कर्षता, निष्कर्षतः कहा जा सकता है कि चोल प्रशासन अपनी स्थानीय स्व, स्वायत्तता के लिए, अ, विलक्षण गुण थे उसके पास, जो कारण विशेष, अ, रूप से, अ, जाना जाता है। इसके माध्यम से वास्तविक लोकतंत्र की स्थापना करने का प्राचीन साक्ष्य ज्ञात होता है चोलों के द्वारा। तो ये इन्होंने इस तरह से कुछ आंसर लिखे हैं और इसके लिए इन्हों, इन्हें 32 मार्क्स मिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 6 ये ऑलरेडी हम लोग देख लिए हैं। ये क्वेश्चन नंबर 5 का नेक्स्ट आंसर कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 5 में पूछा गया था कि review the economic and military reforms of Alauddin Khilji. Alauddin Khilji के आर्थिक और लश्करी सुधारों की समीक्षा कीजिए और राज तथा प्रजा पर उसके प्रभाव का वर्णन कीजिए। तो ये कह रहे हैं कि अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली सल्तनत का सुल्तान था जो बारह सौ छियानवे से लेकर 1316 ईस्वी तक शासक रहा। उसके द्वारा किए गए आर्थिक और सैनिक सुधारों की जानकारी का स्रोत बर्नी, अमीर खुसरो आदि के पुस्तकों से मिलता है। आर्थिक सुधार, मंगोल आक्रमण के खतरों से निपटने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने विशाल सेना का गठन किया, जिस कारण राज पर बिना बोझ डाले वह इसका खर्च उठाता रहा। इसके लिए उसने आर्थिक सुधारों का प्रयास किया। आर्थिक सुधार के दो भाग थे, भू राजस्व नीति और बाजार व्यवस्था की स्थापना। काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो अलाउद्दीन खिलजी है इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो बाजार व्यवस्था की, अ, स्थापना थी। तो देखते हैं एक एक करके कि भू राजस्व नीति में ये क्या लिख रहे हैं कि उसने खालिसा भूमि यानी कि राजकीय भूमि की वृद्धि के लिए दान में दी गई भूमि को वापस ले लिया। भू राजस्व की दर 1/3 से बढ़ाकर 1/2 यानी कि कर दिया।
आवास कर तथा चराई कर की वसूली करवाया, भूमि की पैमाइश कराकर उपज के आधार पर भू राजस्व का निर्धारण करवाया। ऐसा करने वाला वह दिल्ली का पहला सुल्तान था। बाजार व्यवस्था की स्थापना, बाजार को तीन भागों में बांटा गया है, क कपड़ा का बाजार, ख अनाज का बाजार, ग दास घोड़ों तथा अन्य वस्तुओं के लिए बाजार। वस्तुओं के मूल्य निर्धारित कर दिया गया था, ये भी काफी एक इंपॉर्टेंट चीज था। निर्धारित मूल्य से अधिक पर बेचने पर कठोर सजा का प्रावधान किया गया। कालाबाजारी पर रोक लगाया गया, गोदाम का निर्माण करवाया तथा आयात की स्थिति में सस्ते मूल्य पर उससे बिक्री करवाया जाता था। बाजार को नियंत्रित करने के लिए अलग विभाग दीवाने रसालत स्थापित किया गया। विभिन्न अधिकारियों की नियुक्ति किए गए, जैसे कि शहन ए मंडी। ओके, काफी इंपॉर्टेंट है सहन ए मंडी, that mean संपूर्ण बाजार की देखरेख करने वाला। वरीद अ या मुहाय मुहनियान बाजार से संबंधित है ये। सैनिक सुधार, अस्थायी सेना का गठन किया गया, इसे दिल्ली में रखा गया। इसके तहत चार लाख पचहत्तर हजार अश्व सेना थी। इससे युद्ध के समय सूबेदारों की सेना पर नियंत्रित समाप्त हो गई। सेना को नगद वेतन दे, नगद वेतन देना शुरू किया गया, जिससे कि सुल्तान के प्रति सेना की स्वामित्व भक्ति बढ़ी। यस, क्योंकि उन्हें नगद पैसे दिए गए। सैनिकों के हुलिया को लिखना तथा घोड़े को दागने की प्रथा का प्रचलन शुरू किया गया। इससे सैनिकों के दोहराव तथा भ्रष्टाचार में कमी आई। पश्चिमोत्तर सीमा पर स्थित सामरिक महत्व के स्थलों की किलेबंदी करवाया तथा पुराने किलों की मरम्मत करवाई। इससे मंगोल आक्रमण से निपटने में सहायता मिली। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा किए गए सुधारों का राज पर प्रभाव। राज की आमदनी में वृद्धि हुई क्योंकि भूमि की पैमाइश से ज्यादा भू राजस्व प्राप्त होने लगा। राज की कोष पर बिना बोझ डाले एक विशाल सेना का गठन किया गया। इससे सामंतों पर निर्भरता कम हुई तथा सेना की क्षमता में भी वृद्धि हुई क्योंकि सामंत बिना प्रशिक्षित सेना को भी सुल्तान की सेवा में भेज देते थे। मंगोल आक्रमण के खतरे से निपटने में अलाउद्दीन खिलजी सफल रहा तथा इससे दिल्ली सल्तनत की प्रतिष्ठा में वृद्धि हुई। आ, उसी तरह से प्रजा पर प्रभाव, भू राजस्व अधिक होने के कारण जनता पर करों का बोझ बढ़ा। बाजार व्यवस्था के कारण दिल्ली और आसपास के जनता को सस्ते मूल्य पर वस्तुएं उपलब्ध हुई। मंगोल आक्रमण से सुरक्षा भी मिली क्योंकि मंगोलों के आक्रमण से जनता के सभी संपत्ति लूट जाते थे। तो उपयुक्त समीक्षोपरांत यह कहने के बाद ये कुछ कंक्लूजन इस तरह से करते हैं। यह कहा जा सकता है कि अलाउद्दीन खिलजी के आर्थिक और सैनिक सुधार न केवल राज के लिए बल्कि प्रजा के लिए भी हितकारी थे। इसका प्रभाव सल्तनत के बाद के समय में भी रहा। शेर शाह सूरी ने खिलजी के बहुत से आर्थिक और सैनिक सुधारों को थोड़ा बहुत संशोधन कर अपनाया था। तो ये समीक्षा इन्होंने की, ये मतलब कि इन्होंने कंक्लूजन किया है और फाइनल इनको 34 मार्क्स मिले हैं। काफ़ी अच्छा मार्क्स है ये कहा जाएगा। तो ये अपने आंसर में दो चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं। सबसे पहले कि ये इंट्रोडक्शन लिख रहे हैं क्वेश्चन का, फिर बॉडी पार्ट में डिटेल्स में बता रहे हैं कि किस बेसिस पर क्वेश्चन पूछा गया है और फाइनली ये कंक्लूजन भी कर रहे हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है तीन पार्ट में क्वेश्चंस को आंसर करना।
Now section two question start होगा। अब चूंकि सेक्शन वन का काम खत्म हो गया, इन्होंने क्वेश्चन नंबर सेवन को अटेम्प्ट किया है। सेवन में कहा गया है कि उन्नीसवीं शताब्दी के सुधारकों के धार्मिक और सामाजिक विचारों की चर्चा कीजिए और उनकी मर्यादाएं दर्शाइए। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का ये आंसर स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ से। ये क्वेश्चन नंबर सेवन है। उन्नीसवीं शताब्दी के धार्मिक और सामाजिक सुधारकों के सुधारकों ने विभिन्न विचारों के माध्यम से तत्कालीन धर्म तथा समाज में व्याप्त कुरीतियों को दूर करने का प्रयत्न किया। इनमें सबसे प्रमुख राजा राममोहन रॉय, जिन्होंने उन्नीसवीं शताब्दी के सामाजिक धार्मिक सुधारों का अग्रदूत कहा जाता है। इनके अतिरिक्त स्वामी दया दयानंद सरस्वती हैं। ओके, ये यहाँ पर बीच बीच में कुछ इस तरह की चीज़ें हो जाती हैं। दयानंद सरस्वती हैं, फिर विवेकानंद हैं। यहाँ पर ये दयानंद सरस्वती हैं, विवेकानंद, ईश्वरचंद विद्यासागर, सर सैयद अहमद खां आदि प्रमुख थे। राजा राम मोहन रॉय के विचार, उन्होंने आत्मीय सभा, ओके, अब यहाँ पर ये लिखा जा सकता था कि आत्मीय सभा इन्होंने 1815 में, ब्रह्म समाज 1828 में के माध्यम से अपने विचारों को फैलाया। संवाद कौमुदी इन्होंने लिखा, मिरातुल अखबार लिखा आदि पत्रिकाओं के माध्यम से जनता को सामाजिक सुधारों के लिए प्रेरित किया। उनके प्रमुख विचार निम्न है। राजा राम मोहन रॉय के कुछ विचार हैं जिसमें कहा गया है कि विलियम बेंटिक के सहयोग से अठारह सौ उनतीस में उनतीस में सती प्रथा पर उन्होंने रोक लगवाई। उन्होंने मूर्ति पूजा, जाति प्रथा, प्रदा प्रथा, बहुविवाह प्रथा, बाल विवाह आदि का विरोध किया। उन्होंने एकेश्वरवाद पर बल दिया। केशव चंद्र सेन के विचार फिर इन्होंने लिखा है कि राम मोहन रॉय के बाद उन्होंने ब्रह्म समाज को आगे बढ़ाया तथा इसके इसका विस्तार बंगाल से बाहर तक किया। उन्होंने भी जाति प्रथा, मूर्ति पूजा आदि का विरोध किया। स्वामी दयानंद सरस्वती बम्बई में 1875 में आर्य समाज की स्थापना, जैसे यहाँ पे काफ़ी ये वेरी गुड है कि यहाँ पर इन्होंने लिख दिया कि 1875 में आर्य समाज की स्थापना हुआ। इसके माध्यम से इन्होंने वेदों की ओर लौटो का नारा दिया, जबरन धर्मांतरण पर रोक लगाने का प्रयत्न किया तथा पुनः हिंदू धर्म में आने के लिए शुद्धि जो आंदोलन थी उसको चलाया। तो ये सारी चीज़ें थी। इनके शिष्य जो थे, मतलब इन्होंने दयानंद एंग्लो वैदिक कॉलेज की स्थापना की जो काफ़ी चलकर फेमस हुआ आगे। स्वामी विवेकानंद के विचार वेलूर मठ की स्थापना किया तथा रामकृष्ण मिशन के माध्यम से मानवता धर्म को प्रतिपादित किया। अठारह सौ संतानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना हुई थी। इन्होंने हिंदू नव जागरण के माध्यम से भारतीयों को आत्मगौरव की भावना को जगाया, नारी शिक्षा पर बल दिया तथा समाज में अनेक महत्व, उनके महत्व को रेखांकित किया। ईश्वरचंद विद्यासागर, इनके सहयोग से ही विधवा जो पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन था पारित हुआ। विशेषकर यह महिलाओं की शिक्षा के लिए काफ़ी फेमस है। तो इस तरह से स्वामी विवेकानंद के विचार, फिर बेलूर मठ ऑलरेडी हम लोग देख लिए हैं ये। फिर सर सैयद अहमद के खां, इसी तरह सर सैयद अहमद खां के विचारों के बारे में लिखा गया है। इनके विचारों को इस तरह से किया गया है, जैसे देवबंद आंदोलन मुस्लिमों के सामाजिक धार्मिक सुधार में अहम भूमिका निभाई इन्होंने। तो इस तरह से लिखते हुए इन्होंने कहा कि ये ये सारी चीज़ें हैं। फिर विचारों का ये विचार ज़्यादातर उच्च वर्गों तक, मतलब जो मर्यादाएं थी, यहाँ पर लिखा गया है विचारों की मर्यादाएं, दैट मीन्स लिमिटेशंस थी कि ये मैक्सिमम लोगों तक नहीं जा सका, उच्च वर्गों तक ही रहा, शहरी क्षेत्रों तक ही रहा, ग्रामीण क्षेत्र में न जा सका। तो ये इसकी लिमिटेशन थी, चूंकि लिमिटेशन भी पूछा गया था। और फाइनल इस तरह से कंक्लूड करते हुए सबसे ज़्यादा जो हाईएस्ट मार्क्स है उनको इसी में मिला है 35। जबकि इसमें और भी ज़्यादा इसमें लिखा जा सकता है जैसे लिमिटेशंस के बारे में, तो इसका आंसर हम लोग एक बार डिटेल्स में और देखेंगे कि क्या-क्या हम लोग इसमें लिख सकते हैं। लेकिन अभी हम लोग ये जो Original Copy है वो देख रहे हैं कि किस तरह से BPSC मार्किंग करता है optional history paper में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9 10 ये है, तो इन्होंने 9 क्वेश्चन नंबर को अटेम्प्ट किया है। क्वेश्चन नंबर 9 में था कि सविनय अवज्ञा आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन की प्रवृत्तियों का जन आंदोलन के रूप में परीक्षण कीजिए। क्वेश्चन नंबर 9 ये अटेम्प्ट करते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 ईस्वी तथा भारत छोड़ो आंदोलन 1942 ईस्वी महात्मा गांधी के नेतृत्व में शुरू किया गया जन आंदोलन था। सविनय अवज्ञा आंदोलन जहां जन आंदोलनों का मध्यवर्ती चरण था, तो वहीं भारत छोड़ो आंदोलन इसका चरमोत्कर्ष था। इन आंदोलनों की प्रवृत्ति को निम्न रूप में देखा जा सकता है। कितना जबरदस्त ये मतलब कि इंट्रोडक्शंस लिखा गया है, तो इस तरह से इंट्रोडक्शंस लिखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सविनय अवज्ञा आंदोलन और जो भारत छोड़ो आंदोलन है, इसका कितना ज़बरदस्त इंट्रोडक्शन लिखा गया है क्वेश्चन नंबर 9 का ये। और फिर यहाँ से एक सबसे पहले जन आंदोलन के विभिन्न प्रवृत्तियाँ, तो इस तरह से डायग्राम भी बनाना ज़रूरी है। अब इसमें दिखाया गया है कि कारण था, उद्देश्य था, नेतृत्व था, संगठन था, विचारधाराएं थीं, कार्यक्रम, जन भागीदारी और उपलब्धियां क्या रही। अब इसको अलग-अलग एक-एक करके अब देखेंगे, लेकिन सबसे पहले ये डायग्राम। और हाँ, एक चीज़ यहाँ पे और बता दें, जैसे कि इन्होंने ये डायग्राम जो बनाए हैं, इस डायग्राम को हमेशा बॉक्स में रखने की ज़रूरत होती है। कोई भी डायग्राम या जो मैपिंग करते हैं आप, तो उसको बॉक्स में ज़रूर रखें, इससे काफ़ी मतलब कि ऐसा ही करना चाहिए, ऐसा एक रूल है। फिर कारण के स्तर पर ये बात कर रहे हैं कि सविनय अवज्ञा आंदोलन का कारण था साइमन कमीशन का विरोध, नेहरू रिपोर्ट पर विवाद, गांधी की ग्यारह सूत्री मांगों को अस्वीकार करना आदि। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रमुख यहाँ पर गांधी लिखा गया है। इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा हम लोग मार्क करेंगे। यहाँ पे गांधी जी सही यूज करते हैं हम लोग तो बेहतर होता, गांधी जी, ओके, गांधी जी की ग्यारह सूत्री मांगों को अस्वीकार करना। भारत छोड़ो आंदोलन का प्रमुख कारण था क्रिप्स मिशन का असफलता, जापान का भारतीय क्षेत्रों की ओर बढ़ना, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद उपजी बाद नहीं, चूंकि वो 1942 में द्वितीय विश्व युद्ध हो ही रहा था कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय उपजी अव्यवस्थाएं आदि। ओके, उद्देश्य के स्तर पर जैसे सविनय अवज्ञा के पूर्ण स्वराज उद्देश्य तथा तथा वही भारत छोड़ो आंदोलन में भारत को आज़ाद आज़ाद कर अंग्रेजों को देश छोड़ने का ये सारा उद्देश्य था। नेतृत्व का स्तर 1930 में 12 मार्च को गांधी जी के नेतृत्व में दांडी मार्च होता है तथा वो 6 अप्रैल 1930 को नमक कानून तोड़कर इसकी शुरुआत करते हैं।
ओके, गांधी जी उनके अतिरिक्त कई अन्य नेता भी इसमें थे। फिर 8 अगस्त 1942 को जो अपना ग्वालियर टैंक है वहाँ से भारत छोड़ो आंदोलन होता है, तो दोनों को पैरेलल इन्होंने काफ़ी बेहतर तरीके से लिखने की कोशिश की है। फिर विचारधारा, दोनों में अहिंसात्मक आंदोलन की रूपरेखा रखी जाती है, परंतु भारत छोड़ो आंदोलन जो है कई जगह हिंसक हो जाता है, क्योंकि भारत छोड़ो आंदोलन है वो जो लीडरलेस हो जाता है, जिसके चलते वो हिंसक हो जाता है। लेकिन जो अपना सीडीएम है, सविनय अवज्ञा आंदोलन, वो पूरी तरह से अहिंसक था, इसमें हिंसा नहीं हुई थी, जबकि अंग्रेजों ने भारतीयों पर जमकर हिंसा की थी। फिर संगठन के स्तर पर दोनों में फिर यहाँ पर समानांतर दिखाया गया। फिर विचारधारा ऑलरेडी हम लोगों ने देखा। कार्यक्रम, कार्यक्रम क्या था? सविनय अवज्ञा आंदोलन में नमक कानून का उल्लंघन करना, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करना, शराब की दुकानों के आगे धरना देना और भारत छोड़ो में भी करो या मरो का नारा देकर गांधी जी जनता में यहाँ पर कितने बेहतर तरीके से लिखा गया है। गांधी जी जनता में आक्रोश भरते हैं, कार्यक्रम घोषित करने से पहले सभी नेता को गिरफ्तार कर लिया जाता है। जन भागीदारी, अब जन भागीदारी किस तरह से थी ये देख लेते हैं। फिर उपलब्धियां क्या रही सविनय अवज्ञा और भारत छोड़ो। फिर आलोचना, इस तरह से पूरी तरह से इन्होंने अलग अलग पॉइंट में करके लिखा है और फाइनल निष्कर्ष पर ये पहुंचते हैं कि कहा जा सकता है कि दोनों आंदोलन ने जनता की भावना के अनुरूप कार्यक्रम, उद्देश्य आदि को मुद्दा बनाया, जिससे जनता की पूर्ण भागीदारी थी। हालांकि मुस्लिम लीग तथा वामपंथी दल इसमें सहयोग नहीं किए थे, फिर भी यह अंतिम जन आंदोलन साबित हुए और भारत का स्वाधीनता संग्राम पूरा किया। मतलब कि भारत के स्वतंत्रता संग्राम में इन्होंने पार्टिसिपेट किया और इसमें इन्हों इन्हें चौंतीस मार्क्स मिले हैं, काफ़ी बेहतर मार्क्स दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन को इन्होंने अटेम्प्ट किया है और ये लास्ट क्वेश्चन है इनका। क्वेश्चन नंबर टेन में कहा गया है, क्योंकि ये यहाँ पर <clears throat> अब ये सेक्शन बी से, से सेक्शन दो का पार्ट बी से क्वेश्चन नंबर टेन अटेम्प्ट करते हैं कि 1789 की फ्रांस क्रांति और 1917 की रूस क्रांति के कारणों और परिणामों की तुलना कीजिए। तो देखते हैं फाइनल आंसर इनका। 1789 की फ्रांस की क्रांति तथा 1917 की रूस की क्रांति के कारणों तथा परिणामों में समानता तथा असमानता के आधार पर तुलना किया जा सकता है। जैसे इससे पहले वाले क्वेश्चन में सीडीएम और क्विट इंडिया मूवमेंट का दोनों को पैरेलल करके पूछा गया था कि समानता क्या है और असमानता क्या थी, तो उसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन भी पूछ लिया गया है वर्ल्ड हिस्ट्री में कि फ्रांस की क्रांति और रूस की क्रांति में समानता और असमानता के बारे में बताइए। तो समानताएं क्या थी? नंबर फर्स्ट हम लोग कारण के आधार देखेंगे कि क्या कारण थे। तो सिंपल सी बात है, सबसे पहले आर्थिक कारण, दोनों क्रांतिकारियों में खराब आर्थिक स्थिति प्रमुख कारण थे। फ्रांस के शासक लुइस सोलहवें की पत्नी मैरी एंटोनेट जो थी अत्यधिक विलासी थी, शासकीय खर्च अत्यधिक थे तथा कर देने वाले केवल तृतीय स्टेट के ही किसान थे। ये फ्रांस के बारे में कहा जा रहा है। इसी तरह से रूस में भी थी, फिर राजकीय कारण थे, फिर सामाजिक कारण थे और परिणाम के आधार पर यदि देखा जाए तो दोनों क्रांतियों के प्रभाव न केवल उन देशों पर पड़े बल्कि यूरोप तथा संपूर्ण विश्व पर। इवन इससे जो हमारा इंडियन मूवमेंट था जो नेशनल मूवमेंट था, राष्ट्रीय आंदोलन था, वो पूरी तरह से प्रभावित हुआ था फ्रांस की क्रांति और रूस की क्रांति दोनों से। तो कारणों के आधार पर देखिए, असमानता के बारे में अब यहाँ पर कहा गया, समानता हम लोगों ने देख लिया। तो कारण के आधार पर दोनों में क्या, पहले हम लोगों ने समानता देखा, अब असमानता देख रहे हैं। ये फ्रांस की क्रांति में वैदिक बौद्धिक कारण भी महत्वपूर्ण था, जिन्होंने फ्रांस के क्रांति को उत्तेजित किया। इंटेलेक्चुअल काफ़ी वहाँ पे हुए थे, जिसमें कि रूसो, वाल्टेयर, दिद्रो आदि का महत्वपूर्ण स्थान है। वहीं रूस की क्रांति में बौद्धिक कारण कम महत्वपूर्ण था। इस तरह से ये दिखाते हुए परिणाम के आधार पर इसमें असमानता क्या थी, ये सारी चीज़ें हैं, आप इसको पॉज करके एक बार देख सकते हैं। और फाइनली निष्कर्ष, कहा जा सकता है कि फ्रांस और रूस की क्रांति के कारणों तथा परिणामों के कुछ समानताएं और असमानताएं थीं। आपको क्या करना है कि इसमें फाइनली इनको 32 मार्क्स मिले हैं। इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन पहले से तैयार होनी चाहिए, कुछ जो मेन मेन क्वेश्चंस हैं वो किसी भी ऑप्शनल पेपर का हो। तो इस तरह से अभी हम लोगों ने हिस्ट्री जो Mains Examination है उसका ऑप्शनल पेपर का आंसर क्या होना चाहिए 63 का डिटेल्स में हम लोगों ने देखा कि 201 मार्क्स कैसे एक कैंडिडेट्स को मिल सकता है। सो I hope so कि आपको इससे बहुत कुछ जानने को मिली होगी। So thanks and.